तो गाइस आज के वीडियो में हम बात करेंगे chicken leg versus chicken breast के बारे में। ये क्वेश्चन मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा है। उन्होंने मुझसे बोला है कि मैंने अपने जिम में नोटिस किया है कि जितने भी लोग मेरे जिम में एक्सरसाइज करते हैं वो लोग एक्सरसाइज करने के बाद अपने घर जाते हैं और सिर्फ CHICKENBREAST ही कंज्यूम करते हैं, चिकन के कोई और पार्ट्स को वो लोग हाथ भी नहीं लगाते। तो प्लीज़ आप मुझे बताइए कि क्या मुझे भी CHICKENBREAST ही कंज्यूम करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे CHICKENBREAST उतना पसंद नहीं जितना चिकन लेग्स पसंद है। तो प्लीज़ आप मुझे बताइए कि क्या मैं चिकन के बाकी पार्ट्स कंज्यूम कर सकता हूं या मुझे भी उन लोगों की तरह ज़बरदस्ती CHICKENBREAST ही कंज्यूम करना पड़ेगा। तो गाइस देखिए, though I am a lacto ovo vegetarian but still I will be completely honest, transparent and unbiased with this topic. सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो चिकन लेग्स और CHICKENBREAST का जो प्रोपेगेंडा है ये स्टार्ट कहाँ से हुआ, क्यों लोगों के मन में ऐसा आ, फैलाया गया है कि जो है CHICKENBREAST सबसे हेल्दी ऑप्शन है और इसीलिए हमें CHICKENBREAST ही कंज्यूम करना चाहिए। देखिए ये जो फंडा है ये बेसिकली स्टार्ट हुआ क्योंकि जो CHICKENBREAST है उसमें फैट्स की मात्रा सबसे कम पाई जाती है एज कंपेयर टू चिकन के बाकी पार्ट से। आप CHICKENBREAST को चिकन के किसी भी पार्ट से कंपेयर कर लीजिए, चिकन लेग से कंपेयर कर लीजिए, चिकन विंग से कंपेयर कर लीजिए, CHICKENBREAST में सबसे कम फैट कंटेंट होता है। इसीलिए लोगों ने CHICKENBREAST को सबसे हेल्दी ऑप्शन माना है और वो चिकन के बाकी पार्ट्स को कंज्यूम करना ही बंद कर दिए हैं। तो गाइस ये एक रीजन है जिसकी वजह से जो है चिकन के बाकी पार्ट जो है बदनाम हो रखे हैं as compare to CHICKENBREAST। पर गाइस यहाँ पे आप लोगों को मैं फिर से बताना चाहूंगा कि मल्टीपल वीडियोस में मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है कि जो साइंटिफिक रिसर्च है, साइंटिफिक एविडेंसेस है, जो साइंटिफिक मेटा एनालिसिस है, उन सब ने ये कंप्लीटली इस मिथ को बस्ट कर दिया है कि सैचुरेटेड फैट और डाइटरी कोलेस्ट्रॉल का आपके हार्ट डिसीज, हार्ट स्ट्रोक या अनहेल्दी कोलेस्ट्रॉल लेवल से कोई लेना देना है। देखिए गाइस बहुत सारी मल्टीपल स्टडीज हुई हैं जिसमें बहुत सारे नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स को लिया गया है। इनफैक्ट बहुत सारे रिसर्च की कंबाइंड मेटा एनालिसिस भी हुई जिसमें साइंस ने साफ-साफ कह दिया है कि it's time to retire the saturated fat myth, और साइंस ने साफ-साफ ये बोल दिया है कि सैचुरेटेड फैट का और डाइटरी कोलेस्ट्रॉल का आपके हार्ट डिसीज और हार्ट अटैक से कोई भी लेना देना नहीं है। इनफैक्ट जो ये हार्ट डिसीज, हार्ट अटैक और आपके अनहेल्दी कोलेस्ट्रॉल लेवल का जो मेन कल्प्रिट है वो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स है, जैसे कि शुगर हो गया और मैदा हो गया। तो गाइस एक तो ये, अ, अ, जो है चीज, इसको आप गांठ बांध दीजिए कि सैचुरेटेड फैट हेल्दी होते हैं, आप इसे बेहिचक कंज्यूम कर सकते हैं।
एक चीज़ और जो मैंने नोटिस की है जिसकी वजह से एक्सरसाइज के बाद लोग, पोस्ट वर्कआउट के बाद लोग CHICKENBREAST कंज्यूम करते हैं, वो इसलिए भी क्योंकि बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि CHICKENBREAST एक फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन है। फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन इसलिए है क्योंकि इसमें फैट्स की मात्रा सबसे कम है और वर्कआउट के बाद हमें इमीडिएटली फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन चाहिए होता है, इसलिए हम तो भैया CHICKENBREAST ही कंज्यूम करेंगे। पर गाइस इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूं जिसमें आप लोगों को साफ-साफ बताया हूं कि साइंस ने एनाबॉलिक विंडो के मिथ को कंप्लीटली बस्ट कर दिया है। साइंस ने साफ-साफ बोला है कि वर्कआउट के बाद आपको फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन चाहिए, ऐसा कोई भी रूल नहीं है, ये कोई भी जरूरी नहीं है अनटिल एंड अनलेस आप फास्टिंग में अपनी बॉडी को ट्रेन कर रहे हैं। तो गाइस इन दोनों चीज को पहली बात आप गांठ बांध दीजिए कि सैचुरेटेड फैट हेल्दी होते हैं और दूसरी चीज वर्कआउट के बाद ये जरूरी नहीं है कि आपको फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन चाहिए, ठीक है। अब हम एज्यूम करते हैं कि ये दोनों चीज जो मैं इतना डिटेल में आप लोगों को बोल रहा हूं ये गलत है और आपकी बात मैं सही मान लेता हूं कि भैया वर्कआउट के बाद तो हमें फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन ही चाहिए और सैचुरेटेड फैट बुरे होते हैं। हम आपके इस प्रोपागेंडा को जो है मान लेते हैं, मैं मान लेता हूं। उसके बावजूद भी क्या आपने कभी CHICKENBREAST की न्यूट्रिशनल वैल्यूज को चिकन के बाकी पार्ट के न्यूट्रिशनल वैल्यू से कंपेयर किया है? अगर आप मेरी स्क्रीन पे देखेंगे तो आप पाएंगे कि अगर आप मार्केट से 100 ग्राम CHICKENBREAST लेते हैं या 100 ग्राम चिकन ड्रमस्टिक लेते हैं, जो कि चिकन लेग्स होता है, चिकन लेग्स का एक पार्ट होता है जिसे आप चिकन लवर्स बहुत ही मोहब्बत से खाते हैं, तो अगर आप 100 ग्राम CHICKENBREAST लेते हैं या 100 ग्राम चिकन काफ लेते हैं और उनके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स को कंपेयर करते हैं तो आप पाएंगे कि उनके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में बहुत ही नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ डिफरेंस है। फैट्स की अगर हम बात करें तो 100 ग्राम CHICKENBREAST में आपको 2.6 ग्राम फैट मिलता है, जबकि 100 ग्राम चिकन ड्रमस्टिक में आपको 3.4 ग्राम फैट मिलता है। मतलब टोटल फैट कंटेंट में सिर्फ 0.8 ग्राम का डिफरेंस है। और बात करें अगर सैचुरेटेड फैट की तो उसमें तो एकदम 0.3 ग्राम्स का डिफरेंस है। क्या होगा अगर आप 0.3 ग्राम सैचुरेटेड फैट एक्स्ट्रा कंज्यूम कर लेंगे या 0.8 ग्राम टोटल फैट एक्स्ट्रा कंज्यूम कर लेंगे? प्लीज अंडरस्टैंड, इतने नेग्लिजिबल डिफरेंस से आप मोटे नहीं होने वाले हैं, बल्कि ये, अ, हेल्दी फैट्स आपको हेल्थ बेनिफिट्स ही देगा। ऑन द अदर हैंड अगर आप CHICKENBREAST और चिकन काफ के प्रोटीन कंटेंट को भी कंपेयर करेंगे तो उसमें भी हार्डली 1 ग्राम का ही डिफरेंस है। और आप CHICKENBREAST को सिर्फ चिकन, अ, ड्रमस्टिक से ना कंपेयर करें, आप चिकन के बाकी पार्ट से भी कंपेयर करेंगे तो प्रोटीन और फैट्स में कोई खास अंतर नहीं है। इसीलिए जब हमने, अ, स्पोर्ट्स एंड न्यूट्रिशन का सर्टिफिकेशन किया था तो हमारी न्यूट्रिशन के बुक में चिकन के आगे, मतलब जो न्यूट्रिशन इंफॉर्मेशन की टेबल होती है उसमें चिकन के आगे राउंड ऑफ करके 20 ग्राम प्रोटीन लिख दिया गया है। उसमें चिकन का बाइफर्केशन नहीं दिया हुआ है कि चिकन लेग्स में इतना प्रोटीन, CHICKENBREAST में इतना प्रोटीन, चिकन विंग्स में इतना प्रोटीन। और कभी भी हमें अपने न्यूट्रिशन के सर्टिफिकेशन में ये नहीं पढ़ाया गया है कि आपको सिर्फ CHICKENBREAST ही कंज्यूम करना चाहिए, बल्कि उन्होंने चिकन मतलब सिर्फ चिकन, चाहे आप कोई भी पार्ट कंज्यूम करें, ये बताया गया है। आप एक चीज और समझें गाइस कि बहुत सारे मिथ ना बिजनेस पर्पस के हिसाब से फैलाए जाते हैं। ये जो सैचुरेटेड फैट का मिथ है, इसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हाथ बहुत सारे बड़े बड़े बिजनेस ग्रुप्स का भी है। उन्होंने एसोसिएशन को बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ फंडिंग दी है ताकि वो सैचुरेटेड फैट को बुरा प्रूव कर पाएं और अपने रिफाइंड ऑयल का बिजनेस जो है काफी अच्छे से कर पाए, उससे काफी मुनाफा कमा पाए। एक बात आप लोगों को सुन के काफी हैरानी होगी, अक्टूबर 2003 में मैकडोनल्ड्स ने अपने चिकन नगेट्स के रेसिपी में 30% मीट को रिप्लेस कर दिया व्हाइट मीट से, यानी 30% चिकन का जो मीट था उसे रिप्लेस कर दिया CHICKENBREAST के मीट से, और ऐसा करने से उनके सेल 35% बढ़ गई। मतलब अमेरिकन को लगा कि चिकन नगेट में अब जो है वाइट CHICKENBREAST ज्यादा है, वाइट मीट ज्यादा है, इसलिए मैकडोनल्ड्स की सेल जो है 35% से बढ़ गई चिकन नगेट्स के लिए। तो ऐसी ऐसी स्टूपिडिटी होती है मार्केट में गाइस। बात करें अगर कुछ और स्पेशल बेनिफिट्स के बारे में जो आपको चिकन के बाकी पार्ट कंज्यूम करने से मिलेंगे, तो वो है जो चिकन लेग्स होता है, चिकन के बाकी पार्ट्स होते हैं, उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आपको ज्यादा मिलता है as compare to chicken breast. तो गाइस एट द एंड मैं ये कहना चाहता हूं कि देखिए CHICKENBREAST या चिकन के बाकी पार्ट्स आप कोई भी कंज्यूम कर सकते हैं, आपको जो टेस्टी लगे आप वो कंज्यूम कर सकते हैं। ये हल्के फुल्के पॉइंट के डिफरेंस के फैट से कुछ नहीं होने वाला गाइस, और सैचुरेटेड फैट हेल्दी होते हैं, तो प्लीज़ आप जो है कोई भी पार्ट कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आपको CHICKENBREAST खाना नहीं पसंद है तो आप चिकन लेग्स खा सकते हैं, चिकन लेग्स नहीं चिकन विंग पसंद है तो वो खा सकते हैं। देखिए जो CHICKENBREAST के अलावा जो चिकन के पार्ट्स होते हैं जैसे कि लेग्स, खासकर लेग्स, वो काफ़ी जूसी होते हैं, उसको खाने का टेस्ट अलग होता है। तो अगर आप लोगों को चिकन लेग्स पसंद है तो प्लीज़ आप चिकन लेग्स कंज्यूम करें और इस मिथ को जो है, इस प्रोपागेंडा को, फालतू के प्रोपागेंडा को प्लीज़ सपोर्ट करना बंद करें। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में guys, till then be healthy, take care and जय।